नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge ABC. मैं हूं निखिल और आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि class 10 science के board exam में हम लोग तीन घंटे का जो टाइम मिलता है हमें पेपर लिखने के लिए, उसका time management कैसे करें। तीन घंटे में हम लोग कैसे उस टाइम को मैनेज करें कि हमें पूरा का पूरा क्वेश्चन जो 39 क्वेश्चन आ रहे हैं उस पूरे क्वेश्चंस को हम लोग बना लें। ठीक है, तो यही चीज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वाले पार्ट में। तो काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको मैं शुरू करने वाला इस वीडियो को। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं यहाँ पे हमारे जो सेक्शन पांच सेक्शन में बांटे गए हैं, पूरे जो एग्जाम के जो पेपर आएंगे वो पांच सेक्शन पे रहेंगे। टोटल मार्क्स इसका आप लोग जानते हैं, टोटल मार्क्स 80 रहता है, 20 मार्क्स इंटरनल असेसमेंट। और जो हमें टाइम मिलता है वो तीन, थ्री आवर का टाइम मिलता है, जो कि 180 मिनट होता है रिटर्न टाइम, और 15 मिनट का रीडिंग टाइम मिलता है। ठीक है, तो एग्जाम स्टार्ट होगा आपका साढ़े दस बजे से सुबह से और डेढ़ बजे तक चलेगा। टेन टेन थर्टी से स्टार्ट होगा, टेन थर्टी ए एम से, और एग्जाम एंड हो जाएगा वन थर्टी पी एम पे। ठीक है, तो तीन घंटे का टाइम मिलता है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, तो पांच सेक्शन होते हैं, ठीक है, एग्जाम में। तो एग्जाम के पांच सेक्शन में अगर आप देखें तो सबसे पहला सेक्शन होता है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का, जिससे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने आते हैं, 20 क्वेश्चन आते हैं, और एक एक का मार्क्स कितना रहता है, वन वन मार्क्स के क्वेश्चन रहते हैं, तो टोटल मार्क्स इसका हमारा बन जाता है 20 मार्क्स। ओके, तो सेक्शन ए ये होता है। उसके बाद जो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप जो सेक्शन बी होता है, इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं 6। ओके, दो दो मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं और टोटल मार्क्स इसका हो जाता है हमारा 12 मार्क्स का टोटल सेक्शन बी हो जाता है। सेक्शन सी, ठीक है, सेक्शन सी हो जाता है short answer type. Short answer type है तो जैसे वेरी शॉर्ट आंसर टाइप था तो इसमें 30 से 50 वर्ड का लिखने का होता है। जो शॉर्ट आंसर टाइप है उसमें 50 से 80 वर्ड लिखने का होता है, जिसमें 7 क्वेश्चन आते हैं, तीन तीन मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं और 21 मार्क्स इसके आ, आ, आपके 21 मार्क्स टोटल इसके मार्क्स हो जाते हैं। उसके बाद बात करेंगे सेक्शन डी के, जो कि लॉन्ग आंसर टाइप होता है, जिससे 3 क्वेश्चन आते हैं, पा, पांच पांच मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे और टोटल 15 मार्क्स। और वहीं पे लास्ट में जो केस बेस्ड, जो सोर्स बेस्ड जो क्वेश्चन आते हैं, केस स्टडी टाइप, उसमें 3 क्वेश्चन आएंगे, चार चार नंबर के रहेंगे क्वेश्चन और टोटल 12 मार्क्स। तो ये हो गया हमारा पूरा क्वेश्चन पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन। इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। टोटल अगर हम लोग मार्क्स यहाँ पे अगर हम लोग जोड़ते हैं तो 80 मार्क्स टोटल हो जाते हैं, और यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जोड़ते हैं तो 39 क्वेश्चन हो जाते हैं। तो ऐसे देखने में तो बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर हम लोग इसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन करेंगे टाइम का, तो सारा क्वेश्चन हम लोग इसमें बना सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि कैसे इसका टाइम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो ये एक मेरे द्वारा दिया गया फॉर्मूला है, आप इसको आगे पीछे भी अपने हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन मेरे द्वारा जो एडजस्ट किया हुआ टाइम है उसको आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होता है, जो 20 क्वेश्चन शुरुआत के होते हैं सेक्शन ए में, इसमें आपको टाइम मिलेगा 10 मिनट। मान के चलिए कि आपको 10 मिनट में ये सेक्शन को खत्म कर लेना है, ठीक है। तो आप लोग सोच रहे हो कि 20 क्वेश्चन है, 10 मिनट में कैसे होगा, तो इसका मैं ट्रिक बताता हूँ कैसे होगा। आप लोग ध्यान दिए होंगे कि शुरुआत में मैंने बोला कि 15 मिनट का रीडिंग टाइम होता है, रीडिंग टाइम को उपयोग करना है। कैसे करना है रीडिंग टाइम को? तो रीडिंग टाइम में से 5 मिनट आप लगाइए क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए। रीडिंग टाइम के बारे में मैं अलग से अलग से डिस्कस करूंगा, 15 मिनट को कैसे यूटिलाइज करना है, लेकिन अभी के लिए इतना जान लीजिए कि 5 मिनट जो है उसको आप क्वेश्चन पेपर में पढ़ने को लगाइए। बचे हुए 10 मिनट, 15 में से 5 गया, 10 मिनट बचा, इस 10 मिनट में आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। जितना ज्यादा क्वेश्चन आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं उतना ज्यादा आप सॉल्व कीजिए। तो उधर के 10 मिनट मिल गया रीडिंग टाइम के, और 10 मिनट आप टोटल टाइम जो 180 मिनट है, 3 घंटा मतलब कि 180 मिनट होता है, तो उसका 10 मिनट टोटल यहाँ पे एग्जैक्टली 10 मिनट मैंने लिखा है, लेकिन एग्जैक्टली यहाँ पे 20 मिनट्स मिल रहे हैं, तो 1 मिनट एक क्वेश्चन के लिए तो काफी होता है, बन जाएगा आराम से। तो ये 10:40 तक, अब देखिए 10 मिनट का टाइम लेना है तो यहाँ पे मैं एंड टाइम लिखा हूं कि कितना, दस टेन थर्टी से क्वेश्चन पेपर शुरू होगा तो 10:40 तक आपका ये चीज खत्म हो जाना चाहिए, ठीक है। पहले मैं टाइम कितना कितना लेना उस पर मैं बात करता हूँ, फिर टाइम पे आऊंगा कि कितना बजे तक कितना पार्ट खत्म हो जाना चाहिए क्वेश्चन का। तो सेक्शन ए आपका 10 मिनट में खत्म हो जाना चाहिए। उसके बाद जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है, जो छह, छह टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं, जिसमें दो दो मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, 6 क्वेश्चन होते हैं, इसको आप टाइम लीजिए 30 मिनट, ठीक है। तो 30 मिनट में ये क्वेश्चंस बन जाने चाहिए। अगर आप टाइम का इसका डिस्ट्रीब्यूशन करें तो लगभग साढ़े चार मिनट के आसपास आता है, चार साढ़े चार मिनट के आसपास आता है, चार पाँच मिनट के अंदर में एक एक क्वेश्चन को आप बना लीजिए तो आप 30 मिनट में ये क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो आता है शॉर्ट आंसर टाइप, मतलब शॉर्ट आंसर टाइप जो तीन तीन मार्क्स वाले जो क्वेश्चन होते हैं, जो 7 क्वेश्चन रहेंगे, इसके लिए आप यूटिलाइज कीजिए अपने टोटल 180 मिनट का 50 मिनट, ठीक है। तो 50 मिनट में 7 क्वेश्चन रहेगा तो लगभग लगभग सात सात मिनट का एक एक आएगा, ठीक है, एक एक क्वेश्चन पे सात सात मिनट पड़ेगा। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सेक्शन डी की, जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, जो कि हमें 100 से 120 वर्ड के बीच में लिखना है, 80 से 120 वर्ड के बीच में लिखना है, ठीक है। तो इसमें टोटल 3 नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, 3 क्वेश्चन है, 5-5 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, काफी डिस्क्रिप्टिव टाइप होते हैं। तो इसमें आप 45 मिनट का टाइम लीजिए, ठीक है। 15-15 मिनट एक एक क्वेश्चन का अगर आप टाइम लेते हैं तो आराम से ये बन जाएगा। इसमें काफी अच्छा से लिखना है, 5-5 नंबर का क्वेश्चन है। हाँ, हालांकि पार्ट पार्ट में आता है, 2 पार्ट 3 पार्ट 4 पार्ट किया रहता है, तो उस पार्ट को आप अलग अलग से बना सकते हैं, तो उस तरह से काफी इजी हो जाता है। तो 45 मिनट्स आपको मिल जाएंगे डिस्ट्रीब्यूशन में से 3 क्वेश्चन को बनाने के लिए। उसी तरह से फिर अगला 45 मिनट्स आप यूटिलाइज कर सकते हैं, जो आगे जो, जो सेक्शन ई है, लास्ट सेक्शन है केस बेस्ड वाला, उसमें जो 3 क्वेश्चन रहेंगे उसमें भी आप 15 मिनट का समय लीजिए, चार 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 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, पंद्रह पंद्रह मिनट समय लीजिए, क्योंकि जो शुरुआत में आपको जो रीडिंग टाइम था, मैंने बताया था कि 15 मिनट का जो रीडिंग टाइम था उसमें 5 मिनट में आप कितना पढ़ लोगे, केस स्टडी तो पढ़ ही नहीं पाओगे, ठीक है। जो शुरुआत का क्वेश्चन है उसको अच्छे से देख लो, नंबर ऑफ क्वेश्चन पूरा से देख लो, और केस स्टडी वाला जो क्वेश्चन है उसको आप एक ही बार पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, क्योंकि उसमें टाइम टेकिंग है। तो इसीलिए चार नंबर का एक क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसमें भी पंद्रह पॉइंट मिनट का समय इसलिए दिया है हर एक क्वेश्चन को कि आप इसको अच्छे से पढ़ सको, ठीक है। और एक ही बार पढ़ो, यानी कि शुरुआत में जो रीडिंग टाइम है उसमें भी पढ़ लिया, उसमें भी टाइम वेस्ट होगा, फिर जब क्वेश्चन बनाने बैठे तो फिर से पढ़ना पड़ेगा। तो कहने का मतलब है कि पंद्रह मिनट का टाइम जो है पूरा आप इसमें दो एक एक क्वेश्चन पे और आराम से इसको बनाओ, ठीक है। इसमें टाइम टेकिंग होता है, ठीक है। तो ये चीज हो गया। इस तरह से आप जोड़ोगे सारे समय को तो 180 मिनट्स यहाँ पे समय आ जाता है, ओके। तो इसको आप जोड़ सकते हो। अब अब आपको याद तो नहीं रहेगा ना एग्जाम के टाइम पे कि आप बैठ बैठ के कैलकुलेट तो करते रह, नहीं रहोगे कि 10-10 मिनट पे, हाँ आप 10 मिनट पे ये क्वेश्चन बना, 10 मिनट में अब ये सेक्शन खत्म हो गया, अब 30 मिनट हो गया तो दूसरा सेक्शन खत्म, फिर पाँच पचास मिनट, तो इस तरह से तो याद नहीं रहेगा। तो इसको याद करने का अच्छा तरीका हो जाता है, जैसे टेन थर्टी से एग्जाम स्टार्ट हो गया, ठीक है, तो टेन फोर्टी तक आपका पहला सेक्शन खत्म हो जाना चाहिए, ये दिमाग में बैठा करो, टेन फोर्टी हो मेरा पहला सेक्शन खत्म, ठीक है। दूसरा सेक्शन टेन ग्यारह बज के दस मिनट तक, इलेवन टेन तक मेरा दूसरा सेक्शन खत्म हो जाना चाहिए। आप डिफरेंस देख लो, तीस मिनट का टाइमिंग पे मैंने टाइम लिख दिया। तो इस तरह से आप याद करोगे तो आपको याद हो जाएगा इतना इतना समय डिवीजन पे मेरा ये चीज हो जा रहा है। अगर इस समय से आगे बढ़ रहा है समय तो आप स्लो चल रहे हो, ठीक है। ये मेरे द्वारा बनाया गया समय है, आप इसको अपने हिसाब से थोड़ा पांच मिनट दस मिनट ऊपर नीचे कर सकते हो, लेकिन इस बेसिक थॉट पे रख के चलना तो आपको पूरा क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद 12 पीएम हुआ, 12 बजा, तो उस समय तक आपका तीन सेक्शन खत्म हो जाना चाहिए, सेक्शन सी खत्म हो जा रहा है। मान लो कि आपका पांच मिनट दस मिनट आगे भी बढ़ जाता है समय, बारह दस हो जा रहा है, तो घबराने की बात नहीं है, आप थोड़ा सा आगे फास्ट बनाना शुरू करो तो आपका बन जाएगा, ठीक है। उसका ट्वेल्व फोर्टी फाइव तक, अगले फोर्टी फाइव मिनट में सेक्शन डी भी खत्म हो जाना चाहिए आपका, उसका वन थर्टी तक आपका पूरा खत्म हो जाएगा पेपर, ठीक है, पैंतालीस पैंतालीस मिनट का अगला सेक्शन। तो ये पूरा कंसेप्ट लेके आप चलोगे तो आपका पूरा पेपर बन जाएगा, ठीक है। टाइम टाइम देखने के लिए आपके पास तो एनालॉग क्लॉक है, वो तो अलाउड रहता ही है, साथ साथ अगर बोर्ड बाहर में अगर जो बोर्ड के ऊपर जो क्लॉक लगा रहा, वॉल क्लॉक लगा रहता है, तो वहां पे भी आप टाइम को देख सकते हो। साथ में अगर घड़ी अलाउड होता है तो वहां पे आप घड़ी भी अपना लेके जा सकते हो एनालॉग वाला, तो वो, वो भी आप वहां पे समय को आप देख सकते हो, यूटिलाइज कर सकते हो। तो इस तरह से टाइम को आप डिस्ट्रीब्यूशन करके आप चलोगे तो एग्जाम में आप पूरा का पूरा क्वेश्चन 39 क्वेश्चंस को आप बना सकते हो, ठीक है। अब जो 15 मिनट का जो शुरुआत का जो टाइम होता है, इसको प्रॉपर ढंग से आप कैसे यूटिलाइज करें, तो सबसे पहला चीज क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। आप 15 मिनट में आप चाहो तो पूरा क्वेश्चन पढ़ सकते हो, हाँ टाइम तो पूरा रहता है, लेकिन आपको इस टाइम में से चुराना है थोड़ा सा टाइम। इस टाइम को चुराओगे तो आपको फायदा ये हो जाएगा कि मान लो कि जो जो 39 क्वेश्चन उसमें कोई लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आ गया, तो उस लॉन्ग आंसर टाइप में कुछ समय ज्यादा लगा, जैसे मान लो कि 20 मिनट आपने 15-15 मिनट दिया है लॉन्ग आंसर टाइप, चाहे जो केस बेस्ड क्वेश्चन रहता है उसमें 15-15 मिनट दिया, मान लो कि उसमें कहीं में किसी एक क्वेश्चन में 20 मिनट लग रहा है, ठीक है, या फिर जो वेरी शॉर्ट टाइप या जो शॉर्ट टाइप है, इस तरह थोड़ा सा ट्रिकी टाइप क्वेश्चन आ गया, आपको समय ज्यादा लग गया, तो वो 5-10 मिनट का जो डिफरेंस है उसमें होता है कि एक आध क्वेश्चन छूट जाता है। तो उसको बचाने के लिए आप 15 मिनट का यूटिलाइज करो, ठीक है। तो इसमें आपको क्या क्या करना है, 15 मिनट आप 5 मिनट ही दो पढ़ने को, क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए 5 मिनट ही दो। सबसे पहले ये चेक कर लो कि 39 क्वेश्चन पूरे हैं कि नहीं, ठीक है। अगर नहीं है तो इन्विजिलेटर को बोलो आप तुरंत क्वेश्चन चेंज करने के लिए। तो सबसे मेन चीज यही होता है कि सबसे पहले आप पूरा चेक कर लो कि पूरा पलट पलट के जल्दी जल्दी एक तीस पंद्रह पंद्रह तीस सेकंड में कि पूरा क्वेश्चन है कि नहीं, ठीक है, क्वेश्चन है ओके। अब पूरा क्वेश्चन को कोशिश करो आप कि 5 मिनट में रीड करने का, हालांकि ये काफी कठिन काम है लेकिन आप प्रैक्टिस करोगे तो हो जाएगा, ठीक है। अब ये गो थ्रू जाना है बस, हाँ देख लेना कि हाँ हाँ ये केमिस्ट्री से क्वेश्चन आया है, ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है, अच्छा ये, ये इस वाले पार्ट का क्वेश्चन है, अच्छा वो उस पार्ट का क्वेश्चन है। डीप में घुसना नहीं है किसी क्वेश्चन को, समझने की जरूरत नहीं है। हाँ केमिकल रिएक्शन पूछा है तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का क्वेश्चन है, हाँ ठीक है ठीक है, ये सब समझ में आ रहा है। इस तरह से गो थ्रू होके हुए जाना है। मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि जो सेक्शन, जो लास्ट सेक्शन है डी है और सेक्शन ई, इसको आप मत पढ़ो। पढ़ोगे तो क्या होगा कि आप अच्छा खासा सेक्शन डी और सेक्शन ई को पढ़ने में 5-5 मिनट का टाइम लग जाएगा। केस स्टडी वाला जो क्वेश्चन है उसको आप अगर शुरुआत में पढ़ लो, ठीक है, जब क्वेश्चन बनाने बैठोगे उस समय तो बनाने बैठोगे नहीं, आप क्वेश्चन बनाने बैठोगे तो फिर से पढ़ो, तो 5 मिनट पढ़ने में शुरुआत का जो टाइम है वो भी गया, अब जब क्वेश्चन बनाने बैठो तो उसमें फिर से आपको पढ़ना पड़ेगा तो उस समय भी गया, ठीक है, तो डबल यहाँ पे टाइम वेस्ट हो रहा है। तो वैसा काम मत करो। आप जो डॉन्स वाला काम जो है उसमें आप सेक्शन जो लॉन्ग आंसर टाइप है, तो लॉन्ग आंसर टाइप है तो उसमें मान लो कि कुछ ऐसा क्वेश्चन आ गया जो शायद आपका नहीं पढ़ा हुआ, तो वो टेंशन कर देगा, शुरुआत से ही टेंशन कर देगा कि भाई मुझे 5 नंबर वाला क्वेश्चन नहीं आता, नहीं आता। हो सके आप क्वेश्चन बनाते जाओ, फ्लो करते जाओ तो माइंड में वो चीज क्लिक हो जाए। हो सकता है कि टेंशन के कारण हो सकता है शुरुआत में क्लिक नहीं हो क्वेश्चन, धीरे धीरे वो क्लिक हो। इसलिए शुरुआत में जो सेक्शन डी और section E long answer type है और केस बेस्ड है, इसको पढ़ो ही मत। रीडिंग वाला सेक्शन में बस देख लो क्वेश्चन है ना, बस उसमें घुसना ही नहीं है, पढ़ना ही नहीं है, क्योंकि आप जब बनाने बैठोगे तो अच्छे से उसको पढ़ना ही पड़ेगा, तो उस समय पढ़ने की इसकी जरूरत है ही नहीं, ठीक है। अब जो शुरुआत के 5 मिनट में, जैसे मैंने बताया कि 5 मिनट में आप क्वेश्चन को हल्का हल्का देख के निकल जाओ, और जो 10 मिनट का समय बच रहा है उस 10 मिनट में जो सेक्शन ए है, जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, उसको बनाने की कोशिश करो। 1 नंबर से बनाने की कोशिश करो। असर्शन रीजन में शुरुआत में मत घुसना, ठीक है। असर्शन रीजन में शुरुआत में घुसोगे कंफ्यूजन बढ़ जाएगा, 4 क्वेश्चन है, हो सके गलती कर दो, आता हुआ क्वेश्चन गलती कर दोगे, तो उसमें मत घुसो। सबसे पहले 1 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करो, 1 बने आपको आंसर पता चल गया, आप अपने माइंड में रखो, 2 बनाओ, 3 बनाओ, ऐसे करते करते कोशिश करो, कोशिश करो, टारगेट लेके चलो कि 10 तक खींच ले, 10 क्वेश्चन तक बना ले, उसका आगे बन जाता और अच्छी बात है, लेकिन 7-8 तक भी बन जाए तो भी चलेगा, ठीक है। अब माइंड में रखो उस चीज को। अब जैसे ही साढ़े दस बजा, जैसे ही घंटी बजी कि आप लिखना शुरू कर सकते हो, सबसे पहला काम ये करो, फटाफट जो आपने माइंड में रखा है सात आठ क्वेश्चन जो शुरुआत का रीडिंग टाइम में से जो सेक्शन ए को बना लिया था उसको धड़ाधड़ लिख दो, धड़ाधड़ उसका आंसर लिखते चल जाओ। और जो शुरुआत का पंद्रह मिनट का जो टाइम है उसमें आप अपनी कंसंट्रेशन को बहुत हाई रखो। बाहर में जाए दुनिया, आप अपना पेपर पे ध्यान दो, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करो, पूरा एफिशिएंसी लगा दो, पूरी ताकत लगा दो कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन बनो। इसका बेनिफिट आपको मिलेगा कब? अभी से दो तीन घंटे के बाद। कैसे मिलेगा? जब आप लॉन्ग क्वेश्चन में या फिर जो केस बेस्ड है वहां पे कहीं भी आप फंसोगे, थोड़ा सोचने में जो टाइम जाएगा, हो सके आपको सोचते सोचते पांच दस मिनट भी निकल जाए, ठीक है। तो वो जो शुरुआत का जो कंसंट्रेशन है जल्दी जल्दी जो आपने बनाया तो वो वहां पे जाके आपको फायदा करने वाला है, ठीक है। तो वो टाइम वहां मिल जाएगा। उसी तरह सोचने में टाइम वेस्ट हो जाता है और क्वेश्चन छूट जाता है। तो शुरुआत में एकदम हाई कंसंट्रेशन रखो और शुरुआत के जो रीडिंग टाइम में से कम से कम कोशिश करो, टारगेट लेके चलो कि दस क्वेश्चन हो जाए, नहीं हो पाए, कम हो पाए, पाँच छः हो गया तो भी चलेगा, क्योंकि फिर उसके बाद तो जब जो टाइम साढ़े दस से शुरू हो गया तो आपको दस बारह मिनट में, तेरह मिनट में आपको बनाना है, ठीक है। तो इस तरह से पहला वाला सेक्शन बना लो, तो इस तरह का लेके चलना है अप्रोच, ठीक है। कोशिश करो जो टाइम डिस्ट्रीब्यूशन मैंने बताया, ये आप, ये तो मेरे द्वारा बनाया गया ना, आप इसको अपने द्वारा भी बना सकते हो, ठीक है। आप अपने हिसाब से, जैसे मैंने इसको दस मिनट दिया, आपको अगर लेट लगता है आप इसको पंद्रह मिनट लो, हो सकता है जो जो ये जो सेक्शन सी है इसमें जो पचास मिनट मैंने दिया आप इसको पैंतालीस मिनट में कर सकते हो, तो आप पैंतालीस मिनट करो। तो ये आपको पता कैसे चलेगा कि आपके लिए कौन सा टाइम सुटेबल है? तो इसके लिए उपाय ये है कि सीबीएसई के द्वारा जो सैंपल पेपर रिलीज किया गया है दो तीन, उसको बनाओ और लास्ट ईयर क्वेश्चन जो है उसको बनाओ, ठीक है। तो यही दोनों पे ज्यादा फोकस रखो। एटलीस्ट एग्जाम से पहले, अब दो मार्च को एग्जाम है तो दो मार्च से पहले, अभी तो एक महीना के लमसम का जो टाइम है, एक महीना से कुछ कमी है, इसमें आप कोशिश करो कि दस बारह सैंपल पेपर बना लो, ठीक है। सैंपल पेपर बना लो दस बारह, तो उससे होगा क्या कि, और ये time management एक अपना रफ में बनाओ, एक कागज में लिख लिख के रख लो, अभी याद नहीं होता तो लिख के रख लो। अब बस ये वाला लिख के रखो कि दस चालीस तक ये खत्म हो जाना चाहिए, ग्यारह दस तक ये खत्म हो जाना चाहिए। ये मत रखो कि तीस मिनट चालीस मिनट ऐसा तो आप जोड़ते ही रह जाओ एग्जाम, वो काम नहीं करना है। काम करना यह है कि आपको बस टाइम नोट करना है कि हाँ बारह बजे तक सेक्शन सी खत्म हो जाना चाहिए, ठीक है। कोशिश करो शुरुआत से बनाने के लिए। कभी कभी कुछ लोग कोशिश करते हैं पहले मैं केस स्टडी बनाऊंगा, सेक्शन ई में ही पहले कुछ कूद गया, सेक्शन डी में, इस तरह से मत करो, शुरुआत से बनाने की कोशिश करो, ठीक है। और हाथ में स्पीड रखो तो बच जाएगा। सैंपल पेपर आप जैसे जैसे बनाओगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि हाँ मेरा जो पहला वाला जो है, पहला सेक्शन है, ये मेरा 12 मिनट टाइम लग रहा है, तो ठीक है, तो आप 12 मिनट लग रहा है तो इसको 12-13 मिनट का समय दे दो, कहीं और काट के काट के टाइम लाओ। अब जैसे कि लॉन्ग आंसर टाइप है 45 मिनट दिया, इसको 40 मिनट में आप बना दो।
ठीक है, थर्टी मिनट्स में बना लो, जितना जल्दी बना दो, ये इस तरह का काम आपको करना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को छोड़ के बाकी जितना क्वेश्चन है, ये मैं एक और टिप बता रहा हूँ, कोशिश करो कि हर क्वेश्चन में डायग्राम आप इंक्लूड कर दो। अगर उसमें पूछा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पूछा है, अगर डायग्राम का स्कोप है तो आप एक पेंसिल से डायग्राम आप उसमें बना दो, उससे मार्क्स ज्यादा आ जाएंगे, ठीक है। तो ये सब ट्रिक एंड टेक्निक को अप्लाई करके आप कर सकते हो। सैंपल पेपर कम एटलीस्ट दस बनाओ, और सैंपल पेपर बनाने का भी एक ट्रिक है। आप जैसे साढ़े दस से साढ़े डेढ़ बजे तक एग्जाम होता है, तो ठीक है, आप भी जब घर में प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप भी उसी टाइम पे बनाओ। कहने का मतलब है साढ़े दस बजे ही लेके बैठो, पंद्रह मिनट पहले से सवा दस बजे रीडिंग टाइम लो और साढ़े दस से स्टार्ट करो और डेढ़ बजे उठो। खाना पीना खा पी के बैठो, पानी का बोतल लेके बैठो, उठना नहीं है उस तीन घंटे में, और उस तीन घंटे में ही प्रैक्टिस करो। ये नहीं कि अब हम शाम को बनाएंगे, दोपहर बनाएंगे, सवेरे बनाएंगे, कुछ लोग अर्ली मॉर्निंग उठ के पढ़ रहे हैं, उसी समय बैठ के सैंपल बनाए, मत करो वो काम। आप साढ़े दस से ही डेढ़ बजे बनाओ, ठीक है। अभी से एक, एक महीना पंद्रह दिन अभी जो है शुरुआत में board exam स्टार्ट होने का, ठीक है, साइंस का पेपर तो अभी एक महीना है, लेकिन जो board exam टेंथ का जो तो स्टार्ट हो रहा है पंद्रह दिन है, तो आपका माइंड मेकअप हो जाएगा कि आपका माइंड काम करने लगेगा कि साढ़े दस से डेढ़ बजे के बीच में ही मुझे इस यूटिलाइज करना है इस टाइम को, और इसी में ही हमको पेपर बनाना है, ठीक है, बनाने के लिए। और इसमें उठो मत, आप तीन घंटे का पेपर है, आप board exam में उठने वाले तो हो नहीं, उठने दिया भी नहीं जाएगा, तो कुछ मत करना है, खाना पीना सब कुछ करके फ्रेश होकर बैठो और तीन घंटा प्रॉपर टाइम उसमें लगाओ, तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगा, तो फिर एग्जाम में आपको काफी मजा आने वाला है, ठीक है। और कोशिश करोगे तो आप हंड्रेड में हंड्रेड भी इसमें ला सकते हो। ये सब बहुत ईजी पेपर है साइंस का, ठीक है। Thank you very much, all the best for your exam. तो आप इसी तरह से प्रैक्टिस करो, Time management जरूर कर लो, नहीं करोगे तो आप board exam में फंस जाओगे। और सैंपल पेपर को बनाना और जो लास्ट ईयर क्वेश्चन को बनाना, बहुत सारे क्वेश्चन तो लास्ट ईयर से डायरेक्ट रिपीट हो जाते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर देता है, बाकी रिपीटेशन आपको लगेगा। बहुत सारे क्वेश्चन सैंपल पेपर से डायरेक्ट भी आ जाते हैं, तो सैंपल पेपर जो रिलीज हुआ उसको बनाना भूलना मत, जरूर से बना के जाना, रिवाइज भी करना। एक जगह जहां पे आप उसको बना रहे हो तो आप पेपर में मत बनाओ, कॉपी में बनाओ, एक जगह पे पूरा एक सेट बनाओ, तो उसको एग्जाम के टाइम पे तो एक, एक रात पहले, दो रात पहले उसको एक बार जरूर देख लीजिए, तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। Thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।